omshanti. 15 अक्टूबर के श्रद्धान में आप सबका स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं कि अपनी सूक्ष्म कमजोरियों को चिंतन करके परिवर्तन करने वाले स्वचिंतक भव। सिर्फ ज्ञान की पॉइंट्स रिपीट करना अपने मन के अंदर या किसी और को सुनाना, सुनना व सुनाना ही स्वचिंतन नहीं है, लेकिन स्वचिंतन अर्थात अपनी सूक्ष्म कमजोरियों को, पहले तो अपने अंदर इतनी ताकत होनी चाहिए कि हम अपनी तरफ भी उंगली उठा पाएँ कि हमारे अंदर ये कमज़ोरी है, ये कमज़ोरी है, ये कमज़ोरी है। इसके पहले कि कोई और हमें बताए, हमें अगर खुद पता होगी कि हमारे अंदर ये कमज़ोरियाँ हैं तो हमें हर्ट नहीं होगा। हमें हर्ट तब होता है जब हमें पता नहीं होता हमारे अंदर सब कमज़ोरियाँ हैं, हमें लगता है कि हम बहुत ही अच्छे हैं, हम बिल्कुल बहुत साफ दिल के हैं, बिल्कुल क्लियर हैं, और जब कोई हमारी तरफ उंगली पॉइंट करता है तब अगर हमें वो झटका लगता है, मतलब ईगो में तीर लगता है, तब हमें हर्ट होता है। तो जिस इंसान को पता है उसके अंदर क्या कमज़ोरियाँ हैं, उसको कोई हर्ट ही कर, कर ही नहीं सकता है, क्योंकि उसको पता है कि उसके अंदर कमज़ोरियाँ हैं। अपनी छोटी-छोटी गलतियों को चिंतन करके मिटाना, परिवर्तन करना, यही है स्वचिंतक बनना कि मुझे क्या करना चाहिए था जो कि मैंने नहीं किया पिछली उस सिचुएशन में। अगर ये सिचुएशन फिर से मेरे सामने आती है तो मैं क्या करूँगा। ज्ञान का मनन तो सभी बच्चे बहुत अच्छा करते हैं। हम ब्रह्म कुमार कुमारियाँ ज्ञान का मनन चिंतन तो बहुत अच्छा कर लेते हैं, एक दूसरे से बातचीत भी कर लेते हैं, एक दूसरे को 10 पॉइंट सुना देंगे, अच्छे अच्छे पॉइंट्स की गहराई में ले जाएंगे। लेकिन ज्ञान को स्वयं के प्रति यूज़ कर धारणा स्वरूप बनना, जिसमें कि हमारे अंदर गुण और शक्तियाँ बढ़ें, स्वयं को परिवर्तन करना, इसकी ही मार्क्स फाइनल रिजल्ट में मिलती है। पॉइंट्स कितने याद रहे उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन वो पॉइंट्स को हमने कितने अपने जीवन में खुद एक संस्कार के रूप में परिवर्तन करके अपना एक निजी जीवन, एक रहने का लाइफस्टाइल बना दिया है, वो इम्पोर्टेंट है ज़्यादा इसमें। परमात्मा ये कहना चाह रहे हैं। omshanti.